School of Hindu law, मैंने आपको पिछली वीडियो में क्या बताया था, हम दो स्कूल डिस्कस करेंगे, Mitakshara and Dayabhaga. The school of Hindu law are commentary and digestive of Smritis. जो हमारे स्कूल से हिंदू लॉ के वो क्या है, commentaries and digestive किसकी, स्मृतिज की। इन्होंने क्या करा है, हमारा स्कोप ऑफ हिंदू लॉ को क्या करा है, वाइडेंड करा है, इसे बढ़ाया एंड इन्होंने डेवलपमेंट में हेल्प करी है। Come to the Mitakshara. Mitakshara के हम फीचर्स पढ़ लो या इन्हें एलिमेंट्स कह लो या इसके कैरेक्टरिस्टिक्स कह लो, रीड आउट करते हैं। Mitakshara स्कूल कहाँ अप्लाई होता है? Whole India except West Bengal and Assam. Sir Bengal और असम को छोड़ के Mitakshara हर इंडिया में, पूरे होल इंडिया में अप्लाई होता है। तो बंगाल और असम में क्या होता है? अरे रुक जाओ, Dayabhaga जो हम नेक्स्ट स्कूल डिस्कस करेंगे वो हमारा बंगाल और असम में ही अप्लाई होता है। It was written by Vijnaneshwara scholar. देखिए ये किसने लिखा था, विजयेश्वरा ने राइट करा था। It is running commentary on the court of Yajnavalkya Smriti. ये क्या है, हमारा रनिंग कमेंट्री है किसकी, याज्ञवल्क्य स्मृति की। लीगल ट्रीटी ऑन सक्सेशन, ये हमारा किस पे फोकस करता है, सक्सेशन में। Mitakshara which give the sons right to the ancestral property upon the birth. Most important point, Mitakshara में क्या था, जो सन था उसे जन्म पैदा होते ही क्या हमारे अपने पूर्वजों की प्रॉपर्टी पे क्या मिल जाते थे, राइट मिल जाते थे। पैदा हुआ पूर्वजों की प्रॉपर्टी में उसका हिस्सा हो गया, किसका, सन्स का। The rights were only extend to the male members, female से नो राइट्स ओवर इट। फीमेल्स के कोई राइट ही नहीं थे, चाहे वो वाइफ हो चाहे वो डॉटर हो, फीमेल्स के कोई भी राइट्स नहीं थे। किसमें, Mitakshara में। The case, in the case of adoption, if the family has son child, they could not only adopt a girl child and vice versa. मतलब अगर एक फैमिली में जैसे मेरी पत्नी है, मैं हूँ, हमारा एक लड़का है, तो हम नेक्स्ट टाइम लड़का अडॉप्ट नहीं कर सकते। वाइस वर्सा केस है, अगर हमारी लड़की है तो हम लड़की अडॉप्ट नहीं करेंगे, हमें बॉय अडॉप्ट करना होगा। किस स्कूल में, Mitakshara स्कूल में। Come to the next slide. Mitakshara school को भी सब डिवाइडेड करा गया है, जैसे Banaras Hindu law school, Mithila school, Maharashtra law school, Punjab law school, Madras law school. देखिए इसमें सिंपल सी नॉर्मल सी बात है, जब आप आंसर कोट करते हैं तो बस आपको ये बताना है किस किस जगह अप्लाई होता है। जैसे मैंने टेबुलर फॉर्म में इसलिए बता रखा है, जैसे मिथिलिया स्कूल क्या हो गया, apply north Bihar and Tirhut. हमारा महाराष्ट्र लॉ कौन सा होल ऑफ महाराष्ट्र में अप्लाई है, है ना। पंजाब लॉ स्कूल कहाँ एप्लीकेबल है, पंजाब में, राजस्थान, जम्मू एंड कश्मीर में। ये जहाँ जहाँ ये स्कूल जो सब स्कूल है Mitakshara स्कूल के कहाँ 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 अप्लाई होते हैं, वो चीज़ चार्ट फॉर्म में लेकर के स्क्रीनशॉट लीजिए, अपने आंसर में लिख लेना। नेक्स्ट, Dayabhaga, Dayabhaga कौन सा स्कूल था? बिल्कुल सही, जो हमारा वेस्ट बंगाल में अप्लाई था और हमारा असम में अप्लाई था। बाकी जगह कौन सा स्कूल अप्लाई था ऑल इंडिया में? Mitakshara. It was written by Jimut Vahana. देखिए ये वर्ड्स काफ़ी टिपिकल होते हैं बोलने में, बट आप इनकी प्रैक्टिस करेंगे तो आपको प्रोनाउंसिएट कर पाएंगे। It is considered to be the digest for the leading Smritis. Primary focus to deal with the partition, inheritance and joint family. इसका जो मेन फोकस था किस पे डील करता था ये हमारा कौन सा Dayabhaga, किस पे? पार्टीशन पे और हमारा इनहेरिटेंस में और जॉइंट फैमिली के जैसे पार्टीशन होता प्रॉपर्टी पार्टीशंस, उस पर ये डील करता था। Dayabhaga does not give son right to their father's ancestors property until after his death. Mitakshara में क्या था? पैदा होते ही उसका प्रॉपर्टी पे हक हो गया था, किसकी? पूर्वजों की प्रॉपर्टी पे, किसका? सन का। यहां क्या है Dayabhaga में? जब तक हक नहीं होगा जब तक फादर की डेथ नहीं हो। अगर बच्चा पैदा होता है उसके फादर जिंदा है तब तक उसकी पूर्वजों की प्रॉपर्टी पर हक नहीं होगा जब तक उसके फादर जिंदा है। फादर की डेथ के बाद सन का प्रॉपर्टी पे हक होगा। देखिए लास्ट पॉइंट पे भी यही लिखा गया है, बट एक लास्ट पॉइंट में मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर कोई विडो है, जैसे प्रॉपर्टी एंसेस्टर की प्रॉपर्टी है, फादर की डेथ हो गई तो उसका जो हक जाएगा पहले विडो पे जाएगा, उसकी बीवी पे भी जाएगा। वहाँ फीमेल को कोई राइट नहीं थे, यहाँ फीमेल पे भी राइट है। वहाँ बाय बर्थ सन को क्या मिल गया था? एंसेस्टर की प्रॉपर्टी पे राइट मिल गया था। यहाँ आफ्टर द फादर्स डेथ उसे प्रॉपर्टी पे राइट मिलता है। होपफुली आपको दोनों ही school Mitakshara and Dayabhaga clear हुए। अगर कोई डाउट है तो मुझे आप इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, Shubham Dobhal dot two two Instagram का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम पे ग्रुप Law Kaksha का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है लाइक करें, share करें, सब्सक्राइब करें।